बीते दिनों जुमे की नमाज के बाद हुए प्रदर्शन के बाद पुलिस प्रशासन सख्त हो गया है और आज एक बार फिर पुलिस की तैनाती कर दी गई है ताकि जुमे की नमाज के बाद कोई भी माहौल बिगाड़ ना सके। इस दौरान माहौल खराब करने वाले को या फिर प्रदर्शन करने वाले पर सख्त कार्रवाई के निर्देश दिए हैं। संवेदनशील जगहों पर वरिष्ठ अधिकारियों की ड्यूटी लगाई गई है। सभी उत्तर प्रदेश के जिलों में अर्धसैनिक बल और पुलिस द्वारा फ्लैग मार्च भी किया जा सकता है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर अपर मुख्य सचिव गृह अवनीश कुमार अवस्थी और कार्यवाहक डीजीपी देवेंद्र चौहान ने अमन चैन बहाली के निर्देश दिए। अवनीश अवस्थी का कहना है कि अगर इस दौरान कोई भी उपद्रव होता है और लापरवाही किसी की भी देखने को मिलेगी तो शासन स्तर पर कार्रवाई होगी। अधिकारियों से कहा गया है कि पुलिस और प्रशासन सभी लोग प्रमुख धर्मगुरुओं से मदद लें। इसे लेकर थाना स्तर पर पीस कमेटी की बैठक आयोजित की जा रही है। सिविल डिफेंस के कर्मियों को शांति व्यवस्था की ज़िम्मेदारी सौंप दी गई है। संवेदनशील जगहों पर सीसीटीवी, ड्रोन, वीडियो कैमरे से नज़र रखी जाएगी। सरायमीर कस्बे में एसडीएम निजामाबाद रवि कुमार के नेतृत्व में ड्रोन की मदद से छतों पर रखे ईंट पत्थर की निगरानी की गई। जहां कहीं भी छतों पर ईंट पत्थर रखे देखे गए, उसे तत्काल हटवाने के निर्देश दिए गए। एसडीएम के ज़रिए काफ़ी देर तक आसपास के क्षेत्रों में और मिश्रित आबादी वाले क्षेत्रों की निगरानी हुई। अटाला और आसपास के लोगों की निगरानी के लिए सर्विलांस सिस्टम को और मज़बूत किया गया है। संवेदनशील जगह पर 200 अतिरिक्त सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं। इन कैमरों को पहले की तरह integrated command and control centre से कनेक्ट किया गया है। इसके ज़रिए 24 घंटे लाइव निगरानी की जा सकेगी और तीन शिफ्ट यहाँ ड्यूटी लगाई गई है। प्रयागराज में सुरक्षा दस्तों की ओर से विशेष इंतज़ाम किए गए हैं। प्रदर्शनकारियों से निपटने के लिए असलाह के साथ इस बार पुलिस और आरएएफ के जवानों को मल्टी लॉन्चर दिए गए हैं। ये एक बार में रबर बुलेट, आँसू गैस के छह गोले दागेंगे। इस लॉन्चर को काफ़ी कारगर बताया जा रहा है। पिछली बार ये लॉन्चर नहीं होने से काफ़ी अप्रिय घटनाएँ पैदा हो गई थीं।